दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों के लिए WazirX की एक ऐसी ट्रिक लेके आया हूँ जिसमें अगर आप डेली का एवरेज निकालोगे तो हंड्रेड रुपीज़ से लेके थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक आप आराम से डेली का यहाँ पे अर्न कर सकते हो और यहाँ पे आपको ज़्यादा रिस्क भी नहीं लेना पड़ेगा। तो इस ट्रिक को अगर आपको यहाँ पे अच्छे से समझना है तो वीडियो को एंड तक देखते रहना और अगर चैनल पर नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। तो सबसे पहले तो अगर आपके पास WazirX ऐप नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना और अपने अकाउंट को वेरीफाई कर लेना। तो यहाँ पे बेसिकली हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे ट्रेडिंग करनी है यूएसडीटी कॉइन के अंदर, यूएसडीटी यानी कि टीथर कॉइन के अंदर। अब ये ज़रूरी नहीं कि आपके पास WazirX हो तभी आप कर सकते हो, वेब पे वगैरह या फिर कोई भी और ट्रेडिंग ऐप जिसमें आप क्रिप्टो करेंसी अपनी रखते हो उसमें भी आप ये चीज़ यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है आपको I N R to U S D T में ट्रेडिंग करनी है। अब मैं यूएसडीटी क्यों कह रहा हूँ, तो यहाँ पे आप इसका ग्राफ देखो, यहाँ पे हम जितना यहाँ पे पीछे जाते रहेंगे आपको सिर्फ एक ही चीज़ दिखेगी कि सेवेंटी रुपीज़ से लेके एट्टी फाइव रुपीज़ के बीच में इसका प्राइस यहाँ पे मूव कर रहा है, यानी कि इससे ना ज़्यादा नीचे जा रहा है और ना ज़्यादा ऊपर जा रहा है। और बेसिकली जो इसका प्राइस है यहाँ पे आप देखोगे तो सेवेंटी टू एट्टी के बीच में ही मूव करता है, कभी कभी एट्टी फाइव के ऊपर या चला जाता है, बाकी यहाँ पे जो है सेवेंटी टू एट्टी के बीच में ही मूवमेंट रहता है। और ये अभी तक का अगर आप देखोगे तो मुझे यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्टेबल कॉइन दिखता है और स्टेबल कॉइन है भी टीथर, आप सभी लोग जानते होंगे। और इसका प्राइस बेसिकली एक दो रुपये एक दो रुपये ही ऊपर नीचे होता है। अगर मार्केट में बड़ा पंप आता है, एकदम से बुलिश मार्केट आ जाती है या बहुत ही ज़्यादा बियरिश मार्केट आ जाती है, बहुत ज़्यादा गिर जाती है, तभी इसका प्राइस ज़्यादा अप डाउन हो जाता है, वरना इसका एक दो रुपये ही ऊपर नीचे प्राइस होता रहता है। और इसका प्राइस आप ध्यान से यहाँ पे देखोगे तो आपको पता चलेगा लगभग हर दो दिन के अंदर या हर तीन दिन के अंदर एक बार एक रुपये ऊपर नीचे ज़रूर होता है यहाँ पे। तो ये पूरा मैंने आपको चार्ट यहाँ पे दिखाया कि किस तरीके से इसका पूरा प्राइस मूवमेंट जो है यहाँ पे सेवेंटी रुपीज़ के और एट्टी रुपीज़ के यहाँ पे बीच में ही रहता है और ज़्यादा बड़ा इसमें मूवमेंट नहीं आता है। तो जो यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी का मेन जो ड्रॉबैक होता है कि बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होती है, जिसकी वजह से काफ़ी रिस्क रहता है शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में और लॉस भी हो जाता है लोगों का, वो इस कॉइन के अंदर यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे इसका प्राइस यहाँ seventy five point one five गया था और उसके बाद यहाँ पे सेवेंटी सिक्स के अभी ऊपर जा रखा है। अब इससे पहले भी एक बार सेम यही चीज़ हुई थी यहाँ पे, यहाँ पे आप देखो यहाँ पे seventy five point five zero तक गया, उसके बाद फिर से यहाँ पे सेवेंटी सिक्स के आसपास गया। तो यहाँ पे आप इसका ग्राफ देख के ही समझ सकते हो कि सिर्फ नीचे जा रहा है, फिर जस्ट ऊपर चला जा रहा है प्राइस, फिर से अब नीचे डाउन हो रहा है, फिर से यहाँ पे ऊपर चला जा रहा है प्राइस। आप यहाँ पे साफ आप ग्राफ को देखोगे तो यहाँ पे आपको साफ पता चलेगा कि हर एक दो दिन के अंदर इसका प्राइस एक रुपये अप डाउन ज़रूर यहाँ पे होता है, एक रुपये नहीं तो पचास पैसे लगभग यहाँ पे होता है। अब करना क्या है आपको, यहाँ पे यहाँ पे आपको एक जोन पकड़ लेना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे एक जोन ये पकड़ लिया हमने कि seventy five point five zero के अंदर हमें बाइंग लेनी है और seventy six point two zero के ऊपर हमें सेल कर देना है।
यानी कि लगभग यहाँ पे सत्तर पैसे का फ़र्क आपने देख लिया। आप ऐसे भी देख सकते हो यहाँ पे कि seventy five point two zero के अंदर बाय करा, seventy five six point two zero के ऊपर सेल आउट कर दिया। ये एक रुपये का डिफरेंस रखो कि इतना प्राइस जाएगा तो मैं बाय करूँगा और इतना प्राइस जाएगा तो मैं सेल आउट कर दूंगा। अब ये चीज़ मैं यहाँ पे नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे एक रुपये या फिर दो रुपये इसका प्राइस यहाँ पे अप डाउन होगा। ये ग्राफ बोलता है और इसकी हिस्ट्री बोलती है, आप खुद चेकआउट कर सकते हो ग्राफ में। तो हर दो तीन दिन में अगर इसका प्राइस एक रुपये ऊपर या नीचे हो रहा है तो हम अगर नीचे को बाय करते हैं और हमने अगर मान लो तीन सौ या पाँच सौ कॉइन्स ले लिए, मान लो फॉर सपोज कि हमने चार सौ कॉइन्स ले लिए, ठीक है। अब एक कॉइन पे अगर हमें एक रुपये का फ़ायदा भी हो रहा है तो चार सौ कॉइन अगर हम ले लेते हैं तो हमें चार सौ कॉइन पे लगभग हुआ चार सौ रुपये का फ़ायदा। तो दो दिन के अंदर चार सौ रुपये का फ़ायदा, मतलब आपने बाय करा उसके बाद एक रुपये बढ़ गया तो आपने चार सौ कॉइन को सेल कर दिया। तो दो दिन के अंदर हमें चार सौ रुपये का फ़ायदा होता है तो पर डे हमारा एवरेज बन गया लगभग टू हंड्रेड रुपीज़। अब उसमें काफ़ी लोग यहाँ कहेंगे कि भाई इसमें फ़ीस भी बहुत ज़्यादा कटती है और उसका भी कुछ जुगाड़ देखो। तो don't worry, fees के लिए भी मैं आप लोगों के लिए जुगाड़ देखा है जिसमें आपकी फ़ीस भी यहाँ पे फिफ्टी परसेंट ऑफ लगेगी। पहली तो अगर आपने WazirX मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे तो फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा ही। और दूसरी चीज़ यहाँ पे जो मैं आपको समझाने वाला हूँ उसके लिए हम यहाँ पे सीधे WazirX ऐप के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पे आपको अपने WazirX ऐप को ओपन कर लेना है। उसके बाद ऊपर लेफ्ट साइड में जो ये एक साइन दिखता है सेटिंग्स वाला, उस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे आपको जब इसको नीचे के थोड़ा स्क्रॉल करोगे नीचे की साइड, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा फीस सेकंड सेटिंग्स पे। फीस सेटिंग पे आप जब यहाँ पे जाओगे तो इस साइड से ऑप्शन आएगा pay trading from with WazirX। तो यहाँ पे इसको आपको इनेबल कर लेना, ये डिसेबल होगी, ज़्यादातर लोगों की बंद होती है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी फ़ीस जो है यहाँ पे डब्ल्यू आर एक्स टोकन से कटा करेगी और आपको फिफ्टी परसेंट यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। अब यहाँ पे फिफ्टी परसेंट कैसे, यहाँ पे जैसे मान लो आपने ट्रेड करा और आपके पास यहाँ पे मैं देख लो मेरे पास WazirX यहाँ पे टोकन पड़े हुए हैं, यहाँ पे दस टोकन मेरे पास पड़े हैं। अब मेरे जो I N R में फ़ीस कटती थी पहले, वो यहाँ पे WazirX टोकन में कटेगी और वो हाफ कटेगी। यानी कि अगर I N R में मेरे पाँच रुपये कट रहे हैं तो यहाँ पे मेरे सिर्फ ढाई रुपये कटेंगे और वो भी इसी टोकन में से ही कटेंगे, I N R में मेरा कुछ नहीं जाएगा। तो यहाँ पर आप एक या दो डब्ल्यू आर एस के टोकन बाय करके रख लो, वहाँ पे आपकी क्या होगा कि फ़ीस आधी कटा करेगी। अब मैं आपको यहाँ पे थोड़ा प्रैक्टिकली इसको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हम WazirX पर आ गए और यू एस डी टी हमने ओपन कर लिया। अब सपोज़ कि हम यहाँ पे सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव के अंदर हम बाय करते हैं और लगभग हम यहाँ पे ले लेते हैं पाँच सौ कॉइन्स हमने ले लिए, तो thirty seven thousand seven hundred fifty के हमें लगभग ये पड़ेंगे, मतलब thirty seven thousand eight hundred लगभग मान लो अगर फ़ीस को लगाएं, बाकी अपने हिसाब से फ़ीस पता नहीं कितनी लगे, जितनी भी लगे खैर इतनी आपने मान ली।
और यहाँ पे हमने जब इसको सेल करने गए तो हमने यहाँ पे 76.5 पे सेल करा, जो कि इसका प्राइस हुआ है पिछले दो दिन में। अगर आप देखोगे तो 75.5 से 76.5 हुआ है और इससे ज़्यादा ही हुआ है दो दिन के अंदर। तो यहाँ पे इसका प्राइस जो हुआ 38,250 होगी। तो लगभग यहाँ पे 300 से 400 रुपये का हमें फ़ायदा हुआ दो दिन के अंदर, यानी कि अगर हम पर डे एवरेज निकालें तो लगभग 150 का हमें यहाँ पे फ़ायदा हुआ। तो ये ट्रिक का बेसिकली मैं भी यहाँ पे यूज़ करता हूँ, काफ़ी लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। अब कुछ लोगों का यहाँ पे पोर्टफोलियो थोड़ा कम है, तो यहाँ पे अगर वो यहाँ पे 300 कॉइन्स भी बाय करते हैं, लगभग इतना तो कर लेते हैं लोग, मैंने देखा है। तो 300 कॉइन्स भी अगर यहाँ पे आप बाय करते हो तो आपका हंड्रेड रुपीज़ पर डे आराम से यहाँ पे बन जाएगा। तो ये ही ट्रिक थी जिससे आप यहाँ पे बिना ज़्यादा रिस्क लिए अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे निकाल सकते हो। बाकी जैसे जैसे यहाँ पे मार्केट की सिचुएशन चेंज होती रहती है वैसे वैसे यहाँ पे बाइंग प्राइस और सेलिंग प्राइस भी हल्का फुल्का चेंज होता है, लेकिन यूएसडीटी है तो उसमें ज़्यादा इतना फ़र्क नहीं पड़ता। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद नहीं हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और ऐसी ट्रिक्स वगैरह के लिए अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट्स में ज़रूर बताना।